जय हिंद फ्रेंड्स, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। इसका ये सेकंड हमारा टेस्ट होगा, है ना, जो आपका फर्स्ट टेस्ट हम साइंस का करा चुके थे, आज साइंस का ये दूसरा Practice Set हमारा होगा। Practice Set यहाँ पे वन लिखा गया, इसको दूसरा होगा यहाँ पे Practice Set टू, है ना। वन आपका मैंने पहले करा चुका है, आज ये दूसरा होगा किसके लिए, ये B.Ed और D.El.Ed के लिए, है ना। B.Ed और D.El.Ed का सिस्टम में जो होगा, इस पे आपका Practice Set वन जो आपकी आएगी, इस सेट टू पे, इस पे दो हज़ार चौबीस वाले, है ना, यहाँ इनग्रांस लिखा गया, इसको इंट्रांस होगा, है ना। यहाँ पे, यहाँ पे इंट्रांस लिखा गया, एंट्रेंस एग्जाम दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार चौबीस में जो एग्जाम देंगे उसके लिए ये Practice Set हमारा एक सेशन स्टार्ट किया गया है। इस Practice Set को आप लोग यहाँ पे बनाओ, है ना। तो उसी को लेकर के हमारा यहाँ पे आता है जो क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे हमारा एक ऑफर चल रहा है दिवाली एवं छठ पूजा के लिए, है ना, दीपावली एवं छठ पूजा के लिए कि इसमें हमारा एक ऑफर चला है सारे कोर्सेस में कि आपका ये कोड यूज करना पड़ेगा, कौन, इंडिया, है ना। कोड इंडिया आप यूज करोगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा, है ना। कोर्सेज में क्या होगे, ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा। कब से कब सब, ये दस नवंबर से इक्कीस नवंबर तक ये तो हमारा ये ऑफर लग वो रहेगा। क्लियर है, दस नवंबर से इक्कीस नवंबर तक ये ऑफर आपका कंटिन्यू रहेगा। इसके बाद ये ऑफर खत्म हो जाएगी, तो जल्द से जल्द इस ऑफर का आप लोग इस्तेमाल कर लें। क्लियर है। इसी के साथ हमारा आज का ये पहला क्वेश्चन शुरू होता है, है ना। आपका आज का ये पहला क्वेश्चन शुरू होगा और पहला क्वेश्चन ये क्या कह रहा है, question number one. Question number one को फटाफट से यहाँ पे देखें क्या कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन यह बताता है कि तत्वों के गुण उनके परमाणु संख्या का आवधिक कार्य करता है, है ना। आवधिक कार्य करता है कि तत्वों का जो गुण है, नेचर है, वह नेचर उनके परमाणु संख्या का आवधिक कार्य करता है। यह बात किसने कहा, मेंडलीफ का आवधिक नियम, है ना, या फिर आधुनिक आवधिक नियम है, है ना, या फिर ऑक्टेट्स के न्यूलैंड्स के नियम है, या फिर डॉबरेनर के ट्राइड्स के नियम है। इसमें से किसके नियम के अनुसार यह बनाया गया है, किसके नियम के अनुसार यह बनाया गया है। यह जो कह रहा है कि, कि तत्वों के गुण उनके परमाणु संख्या का आवधिक होता है, यह बात किसने कही दी, यह बात किसमें लिखा रहता है। तो साफ ही बात है कि सर मेंडलीफ तो पुराना वाला बात था, है ना, ये ऑक्टेट्स का इसमें कोई रियल काम करता नहीं, डॉबरेनर भी नहीं आएगा, तो कौन सा आएगा हमारा एक आपका जो मॉडर्न मॉडर्न पीरियोडिक टेबल आपका तैयार हुआ है, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, उस टेबल के अकॉर्डिंग यहाँ पे काम करेगी। इसी में एक आंसर नंबर तो बी हो गया। इसी में एक पॉइंट और कहा गया था कि हर एक तत्व का जो परमाणु संख्या होगा, एटॉमिक नंबर होगा, वह क्या होगी, अलग अलग होगी, है ना। परमाणु संख्या हर एक तत्व का क्या परमाणु संख्या क्या होगा, अलग होगा, परमाणु संख्या अलग होगा अलग तत्व का, है ना, अलग तत्व का। जितने भी अलग तत्व होंगे हर तत्व का अपना अपना खुद का अलग अलग एटॉमिक नंबर होगा, जिसको मौसले साहब ने इसको जस्टिफाई किया था, है ना, मौसले साहब ने इसको जस्टिफाई कर दिया। हाँ जी, पीडीएफ मिल जाएगा आपको, टेलीग्राम पे मिल जाएगा, पीडीएफ आपको इसका टेलीग्राम पे मिल जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। इसी के आधार पर क्वेश्चन नंबर टू, ये क्या लिखा है, गुणसूत्र जिनमें गुणसूत्र बिंदु अनुपस्थित होता है वह क्या कहलाते हैं। वैसा गुणसूत्र जिसमें गुणसूत्र पॉइंट क्या होते हैं, अनुपस्थित होते हैं, उसे क्या कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? फटाफट से comment. Suhana, Himanshu, Thomson, Anupam, Rocky Yadav, very good. चलो फटाफट बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्या कहेंगे आंसर में, मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, टेलीसेंट्रिक या एसेंट्रिक, है ना। क्वेश्चन नंबर क्या कहलाएगा, टू का नंबर क्या कहलाएगा, टू, क्वेश्चन नंबर टू का, कि गुणसूत्र जिसमें गुणसूत्र बिंदु अनुपस्थित होते हैं वे क्या कहलाते हैं। गुणसूत्र बिंदु अगर अनुपस्थित हैं तो वह क्या कहलाएगा, फटाफट देख क्या कहलाएगा। अगर नंबर के आंसर बताइए, नंबर के टू का ए, टू का ऐसे बोलेगा ए बी सी, पता नहीं चलेगा, है ना। ये मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक या फिर आपका टेलीसेंट्रिक होगा या फिर आपका एसेंट्रिक होगा, इसमें से कौन सा आपका आंसर होगा फटाफट से कमेंट करके बताओ, है ना। क्लियर है, फटाफट बता दो क्या होगा। वेरी गुड, वेरी गुड। जितने भी लोग ए कह रहे हैं ना, ए में क्या है भाई, मेटासेंट्रिक, बोलो एक में क्या है, मेटासेंट्रिक है। तो मेटासेंट्रिक किसे कहते हैं मालूम है? क्लियर है? मेटासेंट्रिक में सिंपल ही है कि मेटासेंट्रिक हमारा ये जो कर रहा है कि यह दो भागों में बटा हुआ रहता है। इसमें जो गुणसूत्र बिंदु हैं दो होते हैं, हमारा क्या होता है, दो गुणसूत्र पॉइंट होते हैं, दो गुणसूत्र गुणसूत्र बिंदु होते हैं। गुणसूत्र बिंदु कितने होंगे इसमें, दो होंगे, दो भागों में बटा होता है, वो होता है मेटासेंट्रिक। यहाँ करा है अनुपस्थित ही है, है ही नहीं। अनुपस्थित किसमें होता है, एसेंट्रिक में। किसमें होता है, एसेंट्रिक में अनुपस्थित होता है। एसेंट्रिक में क्या होता है, अनुपस्थित आपका होगा, यहाँ पे होगा ही नहीं।
यहाँ पे दो अलग अलग पार्ट में होती है। और उसके बाद फिर अगर हमारा होगा ये टेलीसेंट्रिक, टेलीसेंट्रिक क्या होगा कि एक ठो होगा किसी एक कोने पर, है ना, किसी एक कोने पर अगर एक रखा हो, एक कोने पर हो, है ना, एक किनारे में हो, एक किनारे में हो, तो एक किनारे में अगर पॉइंट हमारा होता है तो वह कहलाता है टेलीसेंट्रिक। क्या कहलाता है? टेलीसेंट्रिक हमारा होगा, है ना। बात समझ में आई? दूसरे में क्या है हमारा, ये मेटासेंट्रिक में दो होंगे, दो दो कोने पे, ठीक। उसके बाद फिर एक जो हमारा एक्रोसेंट्रिक है, ये क्या होता है कि इसमें भी दो होगा, लेकिन एक छोटा होगा और एक बड़ा होगा। क्लियर है? एक वाला छोटा होगा, एक वाला बड़ा होगा। ये हमारा हो गया छोटा और ये हो गया बड़ा, तो एक छोटा और एक बड़ा। लेकिन यहाँ कह रहा है कि जो एब्सेंट होता है, एब्सेंट होता है किसमें? एसेंट्रिक में एब्सेंट होता है, है ना। चलिए बात समझ आई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, वायु दाब को मापने वाला यंत्र कहलाता है। वायु दाब को यानी कि एयर प्रेशर को हम लोग किससे माप सकते हैं? बैरोमीटर से, आर्द्र एवं शुष्क बल्ब तापमापी से, अधिकतम व न्यूनतम तापमापी से, एनीमोमीटर से। इसमें से किसमें हम लोग माप सकते हैं, फटाफट बताइए। बैरोमीटर, आर्द्र, कौन होगा जी? हाँ जी, ज्योति कुमार है। Good afternoon, good afternoon everyone. चलो फटाफट से बता दो इसका दो, है ना। क्वेश्चन नंबर के साथ थ्री का ए नंबर, ज्ञान बिंदु साइंस क्लासेस, वाह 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 क्या बात है, है ना। थ्री का क्या हो जाएगा? ए नंबर। चलो अच्छी बात है, बिल्कुल सही। जो क्वेश्चन नंबर थ्री का ए कह रहे हैं बैरोमीटर, कि हमको अगर वायु दाब मापना हो, वायु दाब एयर प्रेशर मापना हो तो किसको करेंगे हम लोग? बैरोमीटर को करेंगे। किसको लगाएंगे? बैरोमीटर। और ये जो दाब है, ये दाब का फटाफट बताओ एसआई यूनिट क्या होता है, है ना। दाब का फटाफट बता दिए तो एसआई यूनिट क्या होता है? एसआई यूनिट दाब का क्या होगा? दाब का एसआई यूनिट, एसआई यूनिट क्या होगा? तो क्या होता है भाई फटाफट बताओ, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, है ना होगा, है ना, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ओ स्क्वायर नहीं लिखे, चलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, या फिर इसी को कहते हैं पास्कल। ये क्या होता है हमारा? पास्कल भी होता है, या फिर वन बार, बार होता है, है ना ये। और one bar equal to, one bar equal to कितना होगा? Ten to the power five newton per metre square. One bar equal to, कभी कभी क्वेश्चन ये भी पूछता है कि वन बार में कितने न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होते हैं, है ना, या कितना newton per metre square equal to one bar, तो ten to the power five metre newton per metre square. ठीक है, ये पास्कल भी होता है, लेकिन अब पास्कल में हमारा वो तो पूछा नहीं था, दोनों मैंने बता दिया। बार भी होगा, पास्कल भी होगा और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर भी होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आते हैं, यहाँ क्या होगा? बैरोमीटर।
अगला क्वेश्चन है double Z Z Z by Z W, Z Z by Z W प्रकार का लिंग निर्धारण देखा जाता है किसमें? प्लेटिपस में, घोंघे में, कॉकरोच में या मोर में, है ना, किसमें देखा जाता है? क्वेश्चन नंबर फोर का, क्वेश्चन नंबर फोर का बताइए कि हमारा किसमें देखा जाएगा, प्लेटिपस में, घोंघे में, कॉकरोच में या मोर में? या Z Z by Z W यह जो सीक्वेंस बना है यह किसमें देखा जाता है, है ना। हाँ जी, फटाफट बताया जाए। Question number four, question number four आज भी यहाँ ट्वेंटी क्वेश्चन होगा आपका, ट्वेंटी क्वेश्चन का सेट होगा, इस ट्वेंटी क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। फटाफट बताओ क्या होगा। पहला क्या है, प्लेटिपस ना, तो प्लेटिपस में जो हमारा गुणसूत्र का होता है वह X X oblique X Y होता है, X X oblique X Y, है ना। इसका मतलब सिंपल है कि पहला वाला तो नहीं होगा, सर वहाँ तो Z Z oblique Z Y है, जेड जेड, ये नंबर तो गड़बड़ हो गया आपका, पहले ही खत्म गलत हो गया, है ना। दूसरा में आता है घोंघे में, बोला सर ये बोला घोंघे में हमारा ये इसका कोई वैल्यू नहीं होता, वो होता है हमारा पर्यावरण से, है ना, पर्यावरण के थ्रू ये होता है, इन्वायरमेंट के थ्रू, है ना। इसमें ये गुणसूत्र का ये जो हमारा जेड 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 डब्ल्यू है, इसका को ये X Y A B C D कुछ भी नहीं होता, है ना, इसका सारा क्लियर है। हाँ जी, हाँ, एप्लीकेशन पे आज हो गया बाबू, एप्लीकेशन पे आज पढ़ा दिए हैं पहले एप्लीकेशन पे, पर उसके बाद ही यहाँ आए हैं, है ना, क्लियर है। तीसरा क्या हमारा कॉकरोच, आ चलो देखते हैं कौन, कुछ लोग सी लगाए कॉकरोच, बोले सर कॉकरोच भी देख लेते हैं। सी में होता है X X X O, X X X O, ये तो गड़बड़ा गया, है ना। दूसरा क्या है मोर में, तो मोर में हमारा होता है Z Z Z W, Z Z Z W, तो सर आंसर नंबर डी। चलो बड़ी मुश्किल से सर आंसर मिला, है ना। हाँ खोज लिया हम लोगों ने, मतलब हम लोग भी सर ढीठ है, जब तक आंसर खोजेंगे तब तक छोड़ेंगे नहीं, है ना, चाहे जो हो जाए आंसर तो खोजना है, ये हमारा बात हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या हो गया, डी नंबर आंसर हो गया। Next question five, question number five, निम्नलिखित में से किस माध्यम में से ध्वनि नहीं जा सकती? अच्छा, कौन सा ऐसा माध्यम है जिसमें से ध्वनि नहीं जा सकता? इस्पात, निर्वात, वायु या दूध, है ना। क्लियर है? फटाफट से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर। तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इस वाले क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर फाइव का, कि ये साउंड जो है किस में ट्रेवल नहीं करता है? बोले मेटल में, इस्पात है मेटल है ना, तो मेटल में, बोले सर मेटल में करता है, तो हो गया। वायु यानी एयर में, प्लस एयर में भी करता है। दूध में, प्लस सर ये तो लिक्विड है ना, मतलब हाँ लिक्विड में भी करता है, ठीक है, बस वैक्यूम में नहीं करेगा।
क्या होगा? वैक्यूम में हमारा इसमें नहीं होगा। यहाँ लिखा है नहीं जा सकता, किसमें जा सकता है की बात नहीं है, ये किसमें नहीं जा सकता। फाइव का क्या हो जाएगा? बी नंबर, निर्वात, यहाँ सही गुड, है ना, निर्वात में यानी कि वैक्यूम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः, विकल्पों में उल्लिखित तथ्य में से कौन सा गुरुत्वाकर्षण यानी कि ग्रेविटेशन के सार्वभौमिक नियम का द्वारा समझाया नहीं गया है, है ना। जो कैपिटल जी हम लोग लिखते हैं ना, इस कैपिटल जी इसके द्वारा नहीं समझाया गया है, वो कह रहा है समझाया गया कोई वो नहीं, जिसके अंदर ये नहीं आता उसको लिखना है, है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्स को फटाफट से बताओ क्या होगा क्वेश्चन नंबर। हाँ जी जी सर कहिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स का फटाफट से नंबर के साथ आंसर देना है, क्वेश्चन नंबर के साथ आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सपना, नेहा, स्नेहा, गुलनाज, ज्योति, है ना, ज्ञान बिंदु, चलिए फटाफट बताइए क्वेश्चन नंबर सिक्स का, है ना, क्या है? ग्रहों के चारों ओर सूर्य की गति, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति, है ना, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति, या फिर चंद्रमा और सूर्य के चारों ओर, चंद्रमा और सूर्य के कारण ज्वार भाटा, या वह बल जो हमें धरती से बांधे रखता है, वह बल जो हमें धरती से बांधे रखता है। इसमें से बताओ कौन सा आंसर आपका होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। क्वेश्चन नंबर सिक्स का क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सिक्स का, सिक्स का लोग कर रहे हैं डी, है ना, पूजा कुमारी नाम नहीं लेते हैं, चलिए खुश हो जाइए अभी, ठीक। चलिए सिक्स का डी कर रहे हैं कुछ लोग, वह बल जो हमें धरती से बांधे रखता है, ग्रेविटेशन क्या उसमें काम नहीं करता है? यहाँ क्या लिखा, विकल्प में से उल्लेखित तथ्य में से कौन सा गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम को द्वा, के द्वारा समझाया नहीं गया है, है ना, नहीं समझाया गया है उसके बारे में सिर्फ देखना है ना, ठीक। सॉरी, है ना, थोड़ा तबीयत ठीक नहीं, सर्दी हो गया है। चलो चल, क्या है हमारा कि इसमें पृथ्वी के चारों चंद्रमा की गति ठीक है, वो चंद्रमा और सूर्य के कारण ज्वार भाटा ये भी ठीक है, वह बल जो धरती से बांधे रखता है, ठीक। यहाँ क्या होगा, ये ग्रहों के चारों ओर सूर्य की गति, ग्रहों के चारों ओर सूर्य की गति, ऐसा कहीं देखें सूर्य के चारों ओर ग्रह घूमता है ना, यह ग्रहों के चारों ओर सूर्य की गति बता रहा है कि सूर्य घूम रहा है उसके चक्कर में। तो ये हमारा क्या हो गया, आंसर नंबर ए हो गया। सिक्स का जो ए कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं, जो सिक्स का ए कर रहे हैं उसका सही होगा, है ना, बाकी सब गलत डायरेक्शन चले गए। नंबर सेवन, प्रोटीनों के प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड में एमिनो एसिड एक निर्धारित क्रम में जुड़े रहते हैं प्रोटीन में, है ना। इसमें क्या है, प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड एमिनो एसिड तक का एक निर्धारित क्रम में जुड़े रहते हैं, तो एमिनो एसिड के इस क्रम को क्या कहते हैं? जो एक सीक्वेंस में हमारा लगा हुआ है तो उस सीक्वेंस को हम लोग क्या कहते हैं, है ना। क्या लिखा, रीजनिंग कब से होता है सर? रीजनिंग भी होती है, मॉर्निंग में ही क्लास चलती है आपके एप्लीकेशन पे, मॉर्निंग में ही होती है, है ना। <clears throat> साढ़े ग्यारह तक क्लास चलता है उसका भी, दो घंटा, नौ बजे से, नौ साढ़े नौ बजे से शुरू होती है, है ना। अब बताइए क्वेश्चन का क्या होगा? प्रोटीन की प्राथमिक संरचना, प्रोटीन की द्वितीयक संरचना, तृतीयक संरचना या चतुर्थ संरचना, इसमें से क्या होगा, है ना। A number Shravan Kumar A, Sneha seven का सी, तृतीयक ना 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 ना। यह साफ देखा प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड में एक अमीनो एसिड एक निर्धारित क्रम में जुड़े होते रहते हैं, तो ऐसे क्रम को प्रोटीन का प्राथमिक संरचना कहते हैं। क्या कहते हैं? प्राथमिक संरचना कहते हैं, प्राथमिक संरचना कहते हैं। क्लियर है? प्राथमिक संरचना कहते हैं, है ना। आज समझ में आई? चलो ठीक है, अगला क्वेश्चन पे, है ना। अगला क्वेश्चन, यहाँ तो क्वेश्चन है अभी, है ना। जब आप थ्योरी पढ़ा रहे होंगे एप्लीकेशन पे आप आके ज्वाइन करके पढ़ सकते हैं, तो वहाँ पे आपको पूरा एक एक चीज़ पूरा डिटेल में पढ़ाया जाएगा, क्योंकि यहाँ तो हम क्वेश्चन कराने के लिए आए हैं, तो क्वेश्चन में जितना पूछा जा रहा है उसका आंसर दे रहे हैं, ठीक है ना। भट्टियों जैसे अपेक्षाकृत उच्च तापमान मापने के लिए निम्नलिखित में से किस यंत्र का उपयोग किया जाता है, है ना। भट्टियों जैसे अपेक्षाकृत हाई टेम्परेचर को मेजरमेंट करने के लिए, हाई टेम्परेचर को मेजरमेंट करने के लिए हम लोग किस चीज़ का यूज करते हैं? अमीटर, पायरोमीटर, बोलोमीटर या फ्लक्स मीटर, है ना, या फ्लक्स मीटर लिखा हुआ है वो, फ्लक्स मीटर कौन सा इसमें होगा, है ना। फटाफट से बताओ। Question number eight, question number eight का, एट है ना जी, हाँ एट का क्या होगा? A number, hello, ammeter, ammeter तो करंट मापने यूज करते हैं ना, जो ए नंबर लिख रहे हो तो करंट मापने होता है। दूसरा पायरोमीटर, पायरोमीटर ही टेम्परेचर मापते हैं, है ना। दूसरा नंबर यही बी नंबर आंसर होगा, बी नंबर ही होगा आंसर आपका। ए नंबर तो करंट मापने यूज कर रहे हैं, ए नंबर हमारा तो होना ही नहीं है। एट का क्या हो जाएगा? बी नंबर, एट का क्या हो जाएगा? बी नंबर, है ना। और दूसरा एक और पॉइंट क्या, बोलोमीटर। ये बोलोमीटर क्या हमारा, ये हमारा आता है इसको बोल सकते हो रेडिएशन मापने के लिए, है ना, रेडिएशन यानी कि जिसको बोलते हैं ऊष्मीय, हिंदी में पूछे तो ऊष्मीय विकिरण, रेडिएशन को क्या कहते हैं, ऊष्मीय विकिरण मापने के लिए, ऊष्मीय विकिरण मापने के लिए ये यूज किया जाता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, उस कथन का चयन कीजिए जो बोर के मॉडल की सीमा के क्या करता है, बोर मॉडल की सीमा नहीं है। अच्छा, बोर मॉडल की सीमा नहीं है, क्वेश्चन नंबर नाइन है ना जी, एट का बी नंबर, हाँ जी, जो भी बी लिख रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन नंबर का क्या होगा कि यह हाइड कौन क्या कह रहा है, बोर मॉडल के बारे में ना, तो यह हाइड्रोजन के अलावा अन्य परमाणुओं के स्पेक्ट्रम को समझाने में असफल रहा, है ना, तो ये बात सही है, है ना, ये ठीक क्लियर सही बोल रहा है। यहाँ कह रहा है कि सीमा नहीं है, बाकी सब लिमिटेशन है, लेकिन कुछ ऐसा एक ठो है जो लिमिटेशन के अंदर नहीं आता। यह चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में स्पेक्ट्रमी रेखाओं के विपाटन को नहीं समझा पाया, बात सही, ये भी सही बोल रहा है, ये भी सही है, ये भी सही है। एक कक्षक में उपस्थित ई के मतलब इलेक्ट्रॉन के वेग ऊर्जा की गणना संभव है, हाँ ना, ये बात गलत है, ये इन्होंने नहीं करा, तो यही आंसर हो जाएगा इसमें, जो गलत है वही आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर सी नंबर, जो गलत हो रहा था यहाँ पे नाइन का हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ऊंचे भवन के शीर्ष पर लगे खतरे के संकेत लाल वर्ण के होते हैं, इन्हें दूरी से आसानी से देखा जा सकता है, मतलब ऊपर में कहीं पे रेड कलर का अगर बल्ब या कोई इंडिकेटर दिया हुआ हो तो दूर से दिख जाता है, क्योंकि अन्य वर्णों के अपेक्षा लाल वर्ण का प्रकाश क्या होता है, धुएं तथा कोहरे द्वारा सर्वाधिक प्रकीर्णित होता है। धुआं या फिर हमारा जो कोहरा है उससे ज़्यादा उसका रिफ्लेक्शन होगा, उससे ज़्यादा उसका क्या होगा, रिफ्लेक्शन होगा, इसकी वजह से, या धुएं तथा कोहरे द्वारा न्यूनतम प्रकीर्णित होता है, है ना। अगर स्कैटरिंग कम होगा तभी ना वो ज़्यादा लाइट को दिखाएगा। अब अभी जस्ट मैंने पढ़ाया, अगर एप्लीकेशन में आप लोग पढ़े होंगे तो स्कैटरिंग अगर सब करिए देगा तो कुछ बचा ही नहीं लोगों को दिखाने के लिए, आ जाओ भाई आ जाओ, कुछ हमारे पास रहना चाहिए तभी ना किसी को अपनी ओर आकर्षित करेंगे। तो ये हमारा क्या हो गया, नंबर हो जाएगा बी नंबर, धुएं तथा कोहरे द्वारा न्यूनतम प्रकीर्णित होता है। क्या होता है, न्यूनतम, सबसे कम, इस वजह से। निम्नलिखित में से कौन सा थोरियम का एक अयस्क है? थोरियम का एक अयस्क है कौन सा है, है ना, पिच ब्लेंड, मोनाजाइट, कॉर्नोटाइट या फिर टार्बनाइट, है ना, इसमें से कौन सा होगा?
किसका? थोरियम का। थोरियम का इसमें से कौन सा इसका अयस्क है, है ना, और है। अयस्क को अंग्रेजी में बोलते हैं क्या? और। क्लियर है? थोरियम का और कौन सा है? तो क्या है? मोनाजाइट है। क्या होता है? मोनाजाइट। मोनाजाइट क्या है? थोरियम का एक अयस्क है, है ना। Answer number very good Iftikhar, monazite, very good. चलो सही बात है ना। इलेवन का बी नंबर, कुछ जो भी बी कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं, है ना। जो इसके अलावा कुछ भी लिखेंगे वो गलत हो जाएगा। किसी वस्तु पर किया गया कार्य निम्न में से किस पर निर्भर नहीं करता? किसी वस्तु पर किया गया कार्य किस पर निर्भर नहीं करता? करता है नहीं, किस पर नहीं करता वो ध्यान देना है। विस्थापन यानी कि डिस्प्लेसमेंट पर, ये क्या अंग्रेजी में लिख देते हैं अगर किसी को प्रॉब्लम हो तो, डिस्प्लेसमेंट पर होता है। दूसरा वस्तु के द्रव्यमान पर यानी कि मास पर। तीसरा बल और विस्थापन यानी कि फोर्स और विस्थापन पर, डिस्प्लेसमेंट के बीच के कोण को, या आरोपित बल या एक्सर्टेड फोर्स, है ना, एक्सर्टेड फोर्स। इसमें से अगर किसमें निर्भर नहीं करता है, वो किसमें निर्भर नहीं करता? किसी वस्तु पर किया गया कार्य, तो वस्तु पर कोई भी काम आएगा तो डिस्प्लेसमेंट में तो चेंजिंग आएगा ही आएगा, है ना। और भाई कोई भी काम कर ले उसके द्रव्यमान पे क्या इफेक्ट पड़ना है? इस वस्तु को उठा के इधर से इधर कर देंगे तो क्या इसका वेट मास घट जाएगा? नहीं ना, मास नहीं, मास तो वही रह जाएगा। तो द्रव्यमान के, वस्तु के द्रव्यमान पर कोई चेंजिंग नहीं आएगा, है ना। और बल लगाएंगे तो बल तो लगाएंगे तो कुछ चेंजिंग आएगा ही आएगा, विस्थापन में भी आएगी, है ना। और आरोपित बल तो है ही हमारा। तो क्या बी नंबर हमारा क्या है, यह इससे कोई मतलब नहीं रखता कि मास में क्यों चेंजिंग आएगा, कोई बदलाव नहीं आएगा। ट्वेल्व का क्या हो जाएगा, बी नंबर। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अभिक्रिया को संतुलित करने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जा सकता है? अभिक्रिया को संतुलित करने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जा सकता है? Alpha particle, beta particle, positron या या न्यूट्रॉन। अल्फा पार्टिकल जिसको हम लोग हीलियम बोलते हैं, बीटा पार्टिकल नेगेटिव वाला आ गया, है ना, पॉजिट्रॉन और न्यूट्रॉन। इसमें से किसका यूज हम लोग कर सकते हैं? किसको? किसी भी रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए, किसी भी रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए हम लोग किसका यूज कर सकते हैं?
फटाफट बताओ क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, है ना। तो जो भी जब भी आता है यह, जब भी हम किसी भी अभिक्रिया को या किसी भी रिएक्शन को अगर हम बैलेंस करते हैं तो बैलेंस करने की कहानी जब भी आएगी तो इस कहानी पे हमेशा हमारा प्लस वाला जो होगा उसको, यानी प्लस वाला कौन हमारा आता है, ये अल्फा पार्टिकल। क्या आता है? अल्फा पार्टिकल। तो बस इसको ही देखा जाता है। आंसर नंबर ए हो जाएगा। आंसर नंबर क्या हो जाएगा? ए नंबर, अल्फा पार्टिकल को यहाँ पे देखा जाएगा, है ना। जैसे अगर यहीं पर लिखा हुआ है तो यहाँ देखो, यहाँ नाइट्रोजन है और इधर ऑक्सीजन है, इधर हाइड्रोजन है, तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे? हीलियम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हीलियम। हीलियम मतलब कौन? Alpha particle. हीलियम क्या हो जाएगा? Alpha particle. और हीलियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? एटॉमिक नंबर दो, क्योंकि नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन, ऑक्सीजन का सेवन, हाइड्रोजन का वन, और इसका एटॉमिक मास इसका लगभग दो गुना होता है चार। तो यहाँ पे क्या होगा? अल्फा पार्टिकल हो जाएगा, है ना। ठीक, चलो अगला क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। कोलाइडी कणों का अवक्षेप अवक्षेप में परिवर्तन कहलाता है। अगर कोलाइड के कणों का अवक्षेप में कोई परिवर्तन हो रहा हो तो उस परिवर्तन को यानी उस पूरे प्रोसेस को हम लोग क्या कह देते हैं? निलंबन कहते हैं, पृथक्करण कहते हैं, विद्युत कण संचलन कहते हैं या स्कंदन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फटाफट बताइए क्या होता है, है ना। फटाफट से बोलिए क्या होता है इसमें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का, है ना। कोलाइडी कणों का अवक्षेप में अवक्षेप में परिवर्तन यह कहलाता है निलंबन नहीं, पृथक्करण अलग कण वो भी नहीं होगा, विद्युत कण संचलन है ना ये भी नहीं होगा, है ना। इलेक्ट्रोलाइट वाला सिस्टम में हमारा आ गया। एक हमारा कि बचा क्या, स्कंदन, क्या हो गया आंसर नंबर डी आ गया। यह आपका आएगा आंसर नंबर डी पे, डी नंबर पे कि कोलाइडी कणों का अगर अवक्षेप में कोई भी परिवर्तन हो रहा है वह परिवर्तन क्या कहलाता है, स्कंदन कहलाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है ना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि वोल्ट मीटर एक ऐसा यंत्र है, कौन मीटर, वोल्ट मीटर, अगर आप करंट पढ़े होंगे तो याद होगा, जो लगा सकता है किसको, उष्मा को, कंपन को, चुंबकीय क्षेत्र को, विभवांतर को, है ना, यह माप सकता है, ऐसा होगा, गड़बड़ा लिखा गया है, जो माप सकता है, किसको माप सकता है जी, है ना, यह किसको माप सकता है, क्या वो उष्मा हीट को मापेगा, है ना, या फिर कंपन वाइब्रेशन को मापेगा, या फिर मैग्नेटिक फील्ड को मापेगा, या फिर विभवांतर को मापेगा। तो ये तो आसान सा क्वेश्चन है। पंद्रह का क्या हो जाएगा कि सर पोटेंशियल डिफरेंस को मापेगा। पोटेंशियल डिफरेंस को वोल्ट मीटर के थ्रू मापा जाता है, विभवांतर को, है ना। वेरी गुड। जो भी पोटेंशियल मीटर लिख रहे हैं, है ना, पोटेंशियल डिफरेंस हमारा आ गया, हमारा वोल्ट मीटर क्या करेगा, वो विभवांतर को मापता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन नंबर सोलह, एच आई वी का इलाज नहीं होने पर डैश हो सकता है। क्या भाई? हेपेटाइटिस, प्लेग, एड्स, कैंसर, इसमें से कौन सा होगा, है ना। ये तो सिंपल आसान सा है बात है कि एच आई वी एक वायरस है, इस वायरस के कांटेक्ट में अगर कोई आता है तो उसको क्या हो सकता है, तो ये हमारा क्या है, उसको एड्स हो सकता है। या क्या हो सकता है, एड्स हो सकता है। और ये फिजिकली ट्रांसमिटेड वायरस है, है ना। जब तक इसको फिजिकली कुछ नहीं हो रहा हो तब तक वहाँ पे कोई भी यह नहीं हो सकता। उसके बगल में अगर किसी को एड्स हुआ, अगर आप खड़े रहेंगे, ऐसा नहीं कि वो किसी को ट्रांसफ़र हो सकता है। यह क्या है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है, है ना। क्लियर है। चलो अगला क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह पे, ठीक, किसी वस्तु का संवेग मतलब वेलोसिटी डैश पर निर्भर करता है। किसी वस्तु का वेलोसिटी किस पर निर्भर करता है? वस्तु के द्रव्यमान और वेग दोनों पे, है ना, सॉरी मोमेंटम है ना, संवेग है, मोमेंटम, है ना, मोमेंटम। क्लियर है। P इक्वल टू क्या होता है, एम भी होता है ना, मास इंटू वेलोसिटी। तो किस पे हो गया, मास पे और वेलोसिटी पे, मास मतलब द्रव्यमान पे और वेलोसिटी यानी वेग पे। तो हो गया क्या, द्रव्यमान, द्रव्यमान गुना वेग बराबर संवेग, बराबर संवेग। तो क्या हो गया, द्रव्यमान और वेग दोनों पे, क्या हो गया, क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर नंबर ए हो जाएगा, है ना। वेरी गुड। जो बी करें गलत का हो गया होगा उसका, है ना। अगला आते हैं दंत क्षय, यानी कि दांत में अगर वो दांत टूट रहा है, कुछ प्रॉब्लम आ रहा है दांत में, का क्या अर्थ है? दांतों का सफ़ेद होना, दांतों की सूजन होना, दांतों का सड़ना, या फिर दांतों में भोजन के कणों का चिपक जाना। कि दांत अगर आपका खराब हो रहा है, वो टूटने लगा है अब, तो वह किसकी वजह से हो रहा है? क्वेश्चन नंबर अठारह, है ना, कि दांत का सफेद, दांत आपका एकदम चकाचक वाइट हो गया, बोला सर इससे क्या प्रॉब्लम है, तो गर्व उठ पटांगे बोल रहा है, है ना। दांतों की सूजन हो गया, दांत थोड़े सूज जाएगा, है ना। ये क्या रहा है, दांत अगर, हाँ दांत अगर सड़ गया हो, क्या होगा, दांत अगर सड़ जाएगा, क्या सिकंदर, इफ्तिकार, और कहें मुर्शीद, भुवन पंडित, सिकंदर, रागिनी सिंह, वेरी गुड। चलो एटीन का क्या लगा रहे हैं आप लोग? डी, स्वाहा, सी नंबर, है ना। जो भी सी नंबर लगा रहे हैं वह सही कर रहे हैं, है ना। भावनाओं में नहीं बहिए कि सर भावना में चलो हम खाना खाते हैं तो बोल देते हैं, चले, है ना, कौन उतना सोचता है। तो भावनाओं में नहीं बह जाना है, पूरा थोड़ा दिमाग पे कंट्रोल रखना है, है ना। चलो अगला क्वेश्चन उन्नीस नंबर आता है, किसी उच्चतर पोषी स्तर के जीव जो निम्नतर पोषी स्तर के अंतर्गत आने वाले अनेक प्रकार के जीवों से अपना भरण पोषण प्राप्त करते हैं, वो क्या बनाते हैं? यानी कि एक हाई लेवल का न्यूट्रिशन लेने वाला लो न्यूट्रिशन वाले को क्या करता है, उसको खा रहा हो तो क्या बनाते हैं? आहार जाल, पारिस्थितिक पिरामिड, पारितंत्र या आहार श्रृंखला, क्या बनाते हैं, है ना। उन्नीस नंबर फटाफट बताओ क्या बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर हाँ, उन्नीस नंबर, अठारह, अठारह तो हो गया ना, अठारह वहाँ सामने लिखा तो हमको लगा अठारह हुआ था, ठीक है ना। तो अगर हाई न्यूट्रिशन वाले नो लो न्यूट्रिशन वाले को खा रहा है तो वह क्या कह रहा है? हिमांशु शर्मा, वेरी गुड। चलो एक है, हाँ नहीं सही है, सही सही हिमांशु शर्मा, आपका आंसर बिल्कुल ही गलत नहीं है, मतलब सही है, है ना। आहार जाल बनाता है, क्या बनाता है? आहार जाल बनाएगा, है ना। प्रकाश तंतु ऑप्टिकल फाइबर है डैश, क्या है भाई? संप्रेषण लाइन है, तरंग निर्देशक है, संप्रेषण और तरंग निर्देशक दोनों है, इनमें से कोई नहीं है। फटाफट बता दीजिए क्या है। संप्रेषण लाइन और तरंग लाइन क्या है? प्रकाश तंतु ऑप्टिकल फाइबर, ये दोनों है, तरंग और संप्रेषण दोनों में, तो दोनों कहाँ लिखा हुआ है? सी नंबर में ना, है ना। तो सी नंबर आपका आंसर निकल के आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या हो गया? सी नंबर आपका आ गया, संप्रेषण। बात समझ भाई क्लियर हो गया, ठीक है। आज का ये बीस क्वेश्चन था हमारा, खत्म हो गया। और ये एक उम्मीद बैच है जो अभी चल रहा है बिहार एसएससी के लिए, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे फुल डिटेल में आपको फुल कोर्स थ्योरी क्लास मिलेगी, चैप्टर वाइज पीडीएफ भी मिलेगा आपको, डेली लाइव क्लास होगी, chapter wise all India ranking आपको मिलेगी, आप एग्जाम उसका दोगे। फिर अलग अलग सब्जेक्ट हेतु अलग अलग एक्सपर्ट टीचर आपको यहाँ मिलेंगे, है ना। जैसे मैं यहाँ पे साइंस पढ़ाता हूँ, है ना, बाकी टीचर आपके एसएसटी के होंगे, जो जीके के पढ़ाएंगे वो जीके में आ जाएगा, मैथ का होगा, रीजनिंग का होगा। एक भारत बैच है जो बिहार D.El.Ed के लिए है, इसकी कॉस्ट ट्रिपल नाइन है, है ना। एक हमारा है ये dream Sewak ias learning app, अगर कोई ज्वाइन करना चाहते हैं इस हमारे चैनल को तो आप इस एप्लीकेशन को जा कर के डाउनलोड कर लो और फिर वहाँ से आप परचेज कर सकते हो, ठीक है। ये सारा सिस्टम बना हुआ है आपका।
ठीक, ऐसे सब जितने भी हैं साइंस का या फिर ज्योग्राफी, हिंदी, हिस्ट्री, साइंस, है ना, या फिर आपका जितना भी सब्जेक्ट होंगे सारे का अलग अलग आपको मिल जाएगा, है ना। सबका फी फी बता दिया आपको, ठीक है। ये दारोगा के लिए है, इसके लिए कितना होगा, छः सौ निन्यानवे रुपया होगा, क्लियर है। और हमारा एक सेवक बैच है जो पैरामेडिकल के लिए लॉन्च हुआ है, वो उसका कॉस्ट छः सौ निन्यानवे रुपया है। एक टॉपर बैच है जो बिहार B.Ed के लिए है, अगर B.Ed के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं तो सिक्स ट्रिपल नाइन, इसके लिए अलग से आपको पढ़ाया जाएगा, क्लियर है। उत्तर प्रदेश के कोई लोग अगर देख रहे हैं उसको अगर B.Ed करना हो तो आप लखनऊ बैच ज्वाइन कर सकते हो, है ना, लखनऊ बैच इसको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद ये रहा आज का आपका जितना भी क्वेश्चन है उस सारे क्वेश्चन का आंसर शीट, है ना। और आज का यहीं पे क्लास ख़त्म होता है। धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर, ठीक।